यूपी में अगले दो हफ्ते के अंदर अंदर कोई बहुत बड़ा अटैक प्लान किया जा रहा है।
हाँ जी, तो क्या हाल है? ठीक है। mahadev ka gorakhpur आज के एक सवा एक साल पहले ravi kishan ने तंबू अम्बू गाड़ करके इस फिल्म का अनाउंसमेंट किया था और कहा था कि 2023 के लगभग मई या जून तक ये फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी। और उसके बाद ये लोग ऐसे गायब हुए जैसे गधे के सर से सींग। लोग पूछने लगे कि भाई क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया इस फिल्म का, अभी तक कोई अपडेट नहीं आया। तो अब जा करके फाइनली इस फिल्म का टीजर आया है। टीजर दो भाषाओं में रिलीज किया गया है, पहला हिंदी, दूसरा भोजपुरी। जो टीजर हिंदी में है वो हिंदी में है और जो टीजर भोजपुरी में है वो भी हिंदी में है।
है?
नहीं, कुछ इक्का दुक्का, अ, भोजपुरी के वर्ड उसमें डब करके डाले गए हैं।
ई संसार में
जबकि इस फिल्म को प्रमोशन इस तरीके से किया जा रहा है कि ये जो फिल्म है ये प्रॉपर भोजपुरी फिल्म है,
लेकिन बनल बा भोजपुरी में।
आपने टीजर देखा, आपको देखकर लगा कि ये फिल्म भोजपुरी में शूट हुई है?
तो मंदिर में था कौन?
महा
हर भोजपुरी वर्जन का एक डायलॉग मैं आपको इस फिल्म का सुनवाता हूं, ये सुनो।
ऊ शिव का अंश बा।
सुन लिया? अब बताओ बिहार के किस कोने में ऐसी भोजपुरी बोली जाती है? उस शिव का अंश बा। देखो, जिनको भोजपुरी नहीं आती है ना, उनको लगता है कि हर वर्ड के बाद बा लगा देंगे तो भोजपुरी हो जाएगा, और वही काम इसमें भी किया गया है।
मूर्ख समझना बंद कर दीजिए।
साफ पता चल रहा है कि ये डबिंग करके आवाज़ अलग से डाली गई है। पूरी फिल्म हिंदी में शूट किया गया है।
ऊ शिव का अंश बा।
जब इसके मेकर यूपी या बिहार में अपना कोई शो रखते हैं तो वहाँ पर कहते हैं कि ये भोजपुरी में शूट हुआ है, भोजपुरी फिल्म है।
लेकिन बनल बा भोजपुरी में।
और जब यही लोग यूपी बिहार से बाहर जाते हैं तो इनके मुंह से एक बार भी नहीं निकलता है कि ये भोजपुरी फिल्म है। वहाँ जाते हैं तो उनसे कहते हैं नहीं आपकी भाषा में फिल्म है, यहाँ आते हैं तो हमसे कहते हैं कि नहीं आपकी भाषा में फिल्म है।
तमिल में रिलीज होगी, कन्नड़ा में होगी, तेलुगु में होगी।
जबकि आप इसका हिंदी वर्जन देखेंगे तो साफ पता चल रहा है कि ये फिल्म हिंदी में ही शूट किया गया है,
कोई बहुत बड़ा अटैक प्लान किया जा रहा है।
भोजपुरी डब किया गया है, अलग से आवाज़ डाली गई है।
वो कब्बो ना मर सकेला।
हालांकि इनका जो प्लान है, जैसा कि इस फिल्म के जो मेकर्स बता रहे हैं कि ये फिल्म बहुत सारी भाषाओं में रिलीज होगी, जैसे कि, अ, मलयालम, तेलुगु, तमिल और कन्नड़ा, उसके अलावा हिंदी और भोजपुरी। लेकिन कंफ्यूजन जो है वो हिंदी और भोजपुरी में ही है कि क्या ये फिल्म भोजपुरी में रिलीज होगी या सिर्फ बातें ही कही जा रही हैं। भाई देखो, ये तो पक्का है कि ये जो फिल्म है ये भोजपुरी फिल्म नहीं है, ये 100% है।
शरीर महाकाल का।
तो क्या ये फिल्म भोजपुरी में रिलीज होगी, डब करके रिलीज किया जाएगा? तो हो सकता है कि बिहार के कुछ सिनेमाघरों में इस फिल्म के साथ कुछ छेड़छाड़ करके इसमें कुछ भोजपुरी वर्ड घुसा दिए जाएं, जैसे कि टीजर में घुसाया गया है,
ऊ शिव का अंश बा।
ऐसे कुछ भोजपुरी वर्ड घुसा करके इस फिल्म को बिहार के कुछ सिनेमा घरों में रिलीज़ कर दिया जाएगा, ताकि भाई वहाँ के लोग भी खुश रहें कि हाँ फिल्म भोजपुरी में थी।
यूपी में अगले दो हफ्ते के अंदर अंदर।
देखो टीजर जो है बहुत छोटा सा है, एक मिनट उनसठ सेकंड का टीजर बहुत छोटा सा है, इसलिए इस फिल्म में कहानी का पता लगा पाना थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन जिस हिसाब से बनाया गया है उसे देख करके लगता है कि यस एक अच्छी फिल्म बनी है। ravi kishan इसमें लीड रोल में है, जो कि आपको दो दो रोल में नजर आ रहे हैं। एक जगह पे वो पुलिस के रोल में दिख रहे हैं और एक जगह पर वो लॉर्ड शिवा के रोल में है। टीजर देखकर ऐसा लगता है कि ये टोटली भक्ति फिल्म है
परम भूतेषु शंभो।
जिसको चुनाव के समय पर रिलीज किया जाएगा, यस लोकसभा चुनाव के समय पर। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों, तो भाई जब फिल्म आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा।
दुइये वस्तु शाश्वत बा।
फिल्म का नाम mahadev ka gorakhpur। फिल्म के हीरो ravi kishan जो गोरखपुर से सांसद हैं। फिल्म का कंटेंट हिंदू मुस्लिम। फिल्म चुनाव के समय पे रिलीज होगी और मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा आपको कुछ बताने की ज़रूरत होगी। दिमाग आपके भी पास होगा, सोच तो आप भी सकते हैं।
हम लोग नहीं समझते हैं।
तो कुल मिलाकर के रिजल्ट ये आता है कि ये टोटली एक पॉलिटिकल फिल्म है जिसमें मुसलमान विलन होगा जो आके आपको डराएगा, फिर आप डर जाओगे,
मुजफ्फर खान ने किया था।
फिर ravi kishan लॉर्ड शिवा के रूप में आके आपको बचाएंगे, फिर आप जा करके पोलिंग बूथ पर उनको वोट करेंगे और वो जीत जाएंगे। सिंपल है।
Are you comedy me?
खैर जस्ट जोकिंग। फिल्म जो है साउथ इंडिया वालों ने बनाया है, तो फिल्म का कलर ग्रेडिंग भी उसी हिसाब से किया गया है, black and red. Picture quality बढ़िया लग रहा है। बाकी टीजर बहुत छोटा सा है तो इसमें कोई गाना वाना नहीं दिखाया गया है और शायद गाना इसमें छोटे से टीजर में फिट भी नहीं बैठेगा, लेकिन हाँ गाना होगा जरूर।
गाना है इधर, गाने हैं बस।
फिल्म है तो गाना तो होगा ही। बाकी एक धार्मिक फिल्म है तो अश्लीलता अश्लीलता तो इसमें दूर दूर तक कोई नाम निशान नहीं होना चाहिए। खैर लाइट चली गई है, अंधेरा हो गया है, तो ज़्यादा क्या ही बोलूँ, बस इतना ही है कि अगर ये फिल्म पॉलिटिकल फिल्म नहीं हुई तो हम जरूर देखेंगे और फिर आपको बताएंगे कि फिल्म कैसी है। ओके, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।